नवस्कार गाईज, स्वागा थे आप सभी का हमारी यूटूब चैनल दा रेलवे इंफो डेक पर दोस्तो आज की वीडियो में हम फिर उपस थे थे एक नई इंफोर्मेशन के साथ दोस्तो आपने सुना होगा की ठंड में रेल की पट्रियों में प्रत्ती होती है दोस्तो ठंड के समय रेल पट्रियों में कभी कभी तो इतनी सिकलन आती है कि उनमें क्रेक हो जाता है और इसी प्रकार की घटना की जानकारी हम आपको देने वाले हैं दोस्तो जानकारी को आगे बलाते हैं इससे पहले आपसे आग रहे हैं कि यदि आप मैं तरफ पहली वार आए हैं तो कि प्रेश चैनल को सब्सकाइब करें और हां बेल आइकन जिरू प्रेश करें जिससे आने वाली हर नई वीडियो का नौटिपिके तन आपको समय से मिल सके साथ यो इस ठंड के मोसम में पहला देल क्रैक 13 दसंबर मंगलवार रात है नो बच का दस मैट पर देखने में आया है दोस्तो यह क्रैक निसातपुरा और सूकी से बनिया स्टेशन के बीच में आया है और गनीमत यह रही कि उस लाइन पर गाड़ी गुजरने से पहली ही द दोस्तो देलवे ट्रेक में आय क्रैक की वज़े से नई दिल्ली चेन नई देल मार्क की डाउन लाइन में दो घंटे देल पर चालन बंद रहा जिससे दिल्ली की और जाने वाली पांच ट्रैने प्रहवेत हुई उन्हें देडी से अपने गंतब के लिए जवाना किया गया और देल ट्रेक दुरुस्त करने के दोरान भोपाल के जानी कमलापती देलवे इस्टेशन पर सान ए भोपाल एक्सप्रेस वा देवांचर एक्सप्रेस डेड़ से दो घंटे तक खड़ी रहीं इसके इलावा भोपाल इस्टेशन पर बीना की ओर जाने वाली पुस्पक एक्सप्रेस तमल नाडू गोवा और एपी एक्सप्रेस जैसी ट्रेनों को रुखना पड़ा इस दोरान यात्कियों को परेशानी का सामना करना पड़ा और रात को करीब ग्यारा बजी पहली ट्र परेशन के लिए रवाना किया गया साथ यो जानकारी के मुताबक ठंड की बज़े से रेल पटरी में क्रेक आया था और उस दौरान अच्छी बात यह रही कि उस समय कोई भी रेल गाड़ी ट्रेक से ओकर नहीं गुजर रही थी और हाथा होते होते टल गया इस दौरान फ् देखने को ही मिलती हैं और इन सबसे बजने के लिए भाथी रेलवे दिन दिन नए नए प्रयाश करता है और रेलवेस के लिए कोल्ड पैटर्लिंग एवं अनप्रकार की विदियों को प्रियों महत ला रहा है जिससे इस प्रकार की धश्या भी से बचा जा सके धन्वा दो आगे फिर्म लेंगे और नई इन्फॉर्मेंशन के साथ जब तक लिए जय हिंद्ध